घर वाले भी सपोर्ट करना बंद कर देते हैं, क्योंकि आप ढाई साल तक इनमें, इसमें इन्वेस्ट करोगे, आपको प्रॉफिट कुछ नहीं मिलेगा, इनकम कुछ नहीं होगी। और जो ढाई साल तक जो बंदा रुक गया बकरी पालन में, उसको फिर देखने की ज़रूरत ही नहीं है पीछे क्या हुआ और क्या नहीं हुआ।
तो दोस्तों फिर से एक बार हम पहुँचे हुए हैं महेंद्रगढ़ हरियाणा में। यहाँ पर मैं आपको ऐसे बकरी पालक भाई से मिलाऊँगा जो फुल टाइम कभी जॉब करते थे, जॉब छोड़ के इन्होंने बकरी पालन को चुना और आज फुल टाइम बकरी पालन कर रहे हैं, वो भी सक्सेसफुली। और साथ में जो है अभी ये ब्रीडिंग पे काम कर रहे हैं, पहले ट्रेडिंग पे काम करते थे, ट्रेडिंग प्लस ब्रीडिंग, लेकिन अभी टोटली ब्रीडिंग पे काम कर रहे हैं। तो दोस्तों इनके सक्सेसफुल की जो स्टोरी है वो जानते हैं, उनके जो राज हैं, किस तरह से बकरी पालक जो है भाई बकरी पालन शुरू कर सकता है। तो बात करते हैं पूरी सर, नमस्कार,
नमस्कार सर, सब बढ़िया है।
कैसे हैं सर?
आपका स्वागत करता हूँ दोबारा मेरे फार्म पे आप आए हो। एक बार आप पहले आए थे, अब दोबारा आए हो। मोस्टली ये देखता हूँ मैं कि एक बार यूट्यूबर आके दोबारा आते नहीं, फार्म विजिट करते नहीं। आपका बहुत बहुत स्वागत है, आप दोबारा मेरे फार्म पे आए हो।
सर परिचय हम अंदर लेंगे फार्म के अंदर जाके, बाकी देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है सर विजिटिंग चार्ज जो है पाँच सौ रुपये, ये क्यों सर आपने किया हुआ है ऐसा?
हाँ जी, ये इसलिए किया हुआ कि जो लोग हैं ना, जो खाली टाइम पास करने के लिए आते हैं, जिनको बकरी पालन की एक्चुअल नॉलेज चाहिए, वो तो विजिटिंग चार्ज भी देगा और नॉलेज चार्ज भी देगा और वो जानकारी भी लेगा।
हम्म
लेकिन जो ये सोचते हैं ना कि आज संडे है चलो टाइम पास करके आते हैं, ये स्पेशल उनके लिए है।
ओके, तो वो थोड़ा सावधान रहे, अगर आ रहे हैं तो जेब में पैसे डाल के आए, ताकि अपना भी साथ में फार्मा का टाइम भी वेस्ट ना करें।
हाँ हाँ हाँ, फार्म ख़राब ना हो।
तो चलिए दोस्तों अंदर चलते हैं और मैं थोड़ा इनका फार्म की जो मैं चीज़ मैं आपको बताऊं जो मेरे को अच्छी लगी वो ये लगी कि ये फार्म जो है काफ़ी लो कॉस्ट में और जुगाड़ तरीके से, मतलब बहुत ही पैसा जो है इसमें कम खर्च किया हुआ है। क्यों सर?
हाँ जी, हाँ जी।
आइए तो सर बताइए थोड़ा अपने बारे में बताइए, आप इससे पहले क्या कर रहे थे?
मैं एक प्राइवेट बैंक में जॉब करता था 2014 से 2016 तक, और उसको छोड़ के फिर मैंने ये 2001 साल तक मैंने उसका दूध का काम किया और 2018 में ये फार्म शुरू किया था।
हाँ जी सर लोगों को जॉब नहीं मिलती है और आपने जॉब छोड़ दी,
हाँ जी। बिल्कुल ऐसा ही है।
क्या क्या आपको अच्छा लगा सर बकरी पालन के अंदर कि आपने बैंक की जॉब छोड़ दी?
तो मैंने परवेश जी एक बात को पढ़ा था बहुत दिन पहले कि बड़ा नौकर बनने से अच्छा छोटा मालिक बनो, और वही सोच करके मैंने ये फार्म स्टार्ट किया था। और आज वही है कि मैं बड़ा नौकर न बन के मालिक हूँ, छोटा हूँ लेकिन मालिक हूँ, क्योंकि मैंने भी आज एक बंदे को काम दे रखा है और उसको मैं सैलरी देता हूँ पर मंथ।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। तो शुरुआत कब करी आपने बकरी पालन की?
ये की थी मैंने 2018 में।
अच्छा सर, बकरी पालन का आपने चुनाव क्यों करा?
बकरी पालन का चुनाव इसलिए किया क्योंकि मेरे एरिया में ना ये ज़्यादातर मोस्टली कृषि प्रधान क्षेत्र है, तो फसल वगैरह तो यहाँ होती है। पशुओं की मामले में बात आती है तो गाय भैंस की डेयरियाँ बहुत है। यही एक चुनौतीपूर्ण और कुछ हटके था और मेरे लिए तो बिल्कुल विपरीत था ये।
जी जी। क्योंकि आप ऑलरेडी एक बैंक में जॉब कर रहे थे आप।
हाँ, ना तो मेरे घर में किसी ने बकरी रखी, ना मेरे को नॉलेज थी और ना हमारे आसपास कोई फार्म था।
जी जी। अच्छा सर, शुरुआत में कितनी बकरियां लाए थे आप, कितना इन्वेस्टमेंट आया था
मैं लेके आया था सर शुरुआत में दस प्लस एक, दस फीमेल और एक ब्रीडर मेल।
और खर्चा कितना आया था सर?
खर्चा आप ये मान के चलो पर मंथ पर बकरी हज़ार रुपये आता था स्टॉल फीडिंग पे।
ठीक है जी। और सर आप ये मुझे बताइए, आप सक्सेसफुल इसको कर रहे हैं जबकि आपकी कोई फील्ड भी नहीं थी ये।
हाँ जी।
फार्मर क्यों फेल हो रहा है, क्यों उसको नुकसान हो रहा है, क्यों फार्मर आज अपना फार्म बंद कर देता है?
देखो परमेश जी, मैं बताऊं, मोस्टली जो फार्म बंद करने के पांच कारण होते हैं और आज जो सबसे बड़ा कारण है ना, वो इस वजह से फैल हो रहे हैं। पहले तो मैं आपको पांच कारण बता देता हूँ। एक तो लोगों को पहले इसका नियम होता है बकरी पालन का, हाँ, सबसे पहले होता है सीड, उसके बाद फीड और उसके बाद ब्रीड। लोगों को पहले उनकी शेड की व्यवस्था करनी चाहिए, फिर उनके फीड की और फिर ब्रीड की तरफ ध्यान देना चाहिए। लोग क्या करते हैं, सौ बकरियां खरीद के और आ, लाखों रुपए का फार्म बना के और रख लेते हैं, लेकिन तीन महीने बाद ही वो नौबत आ जाती है फीड वाली, फिर बोलते हैं बकरियां बेचनी पड़ेगी, नुकसान हो रहा है, खाने का खर्चा नहीं निकल रहा है, इनकम नहीं हो रही है। और ये जो हमने पढ़ा था ट्रेनिंग में और लोगों से जो सुना था, एक तो ये फीड वाला, दूसरा डॉक्टर वाला, तीसरा नॉलेज न होना, और चौथा ये था कि भाई जो जिस ब्रीड पे हम काम कर रहे हैं वो वातावरण जो क्लाइमेट है उस ब्रीड के अनुसार है या भी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे आप बोर की बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे तब, बोर जैसे मेरे एरिया में कामयाब नहीं है, उसको ठंडा चाहिए।
जी जी।
वो पांचवा कारण था जो लोग क्या करते हैं कि देखा देखी कर रहे हैं, कोई मेरा फार्म देख के फार्म कर रहा है।
हम्म।
और इसमें सबसे जो पांचवा कारण मैं मानता हूँ धैर्य का है। जो देखो आपको भी पता है कि जो सफलता है वो समय और बलिदान दोनों मांगती है,
समय बलिदान, बिल्कुल बिल्कुल।
और लोगों के पास न तो समय है और ना बलिदान है, उनको तो तुरंत पैसा चाहिए।
जी जी जी। जी।
फार्म बाद में बनाते हैं और बैंक में अकाउंट पहले खुलवा लेते हैं कि इनकम आएगी बकरी से तुरंत पहले महीने में ही।
हम्म हम्म हम्म। तो सर कभी आपको लगा कि जॉब छोड़ने के बाद जैसे आपने ये फार्म किया, समस्याएं भी आई होंगी, नुकसान भी हुआ होगा, तो कभी ऐसा लगा कि सर फार्म बंद कर दो अब?
आया था ऐसा टाइम। देखो इसमें क्या है कि मैंने साथ साथ एक बात और भी पढ़ी थी, अगर आप दस साल सीखते हो तो सीखो, लेकिन एक साल में ही आपका दस साल का वो पूरा पीछे का कवर हो जाएगा।
हम्म। जी।
तो मैंने वही किया, पहले ढाई साल मैंने इसको सीखा और ढाई साल सीखने के बाद, नॉलेज लेने के बाद आज आपके सामने कामयाबी है।
हाँ। कामयाबी है। सर वही मैं कह रहा हूँ कि जो फार्म आपने बनाया बहुत ही सस्ता तरीके से और बहुत ही वेंटिलेटरी बनाया हुआ है, तो क्या कारण है सर लोग बहुत पैसा लगा रहे हैं?
ये मेरे एक जो मेरे साथी थे ना, जिन्होंने मेरे साथ फार्म किया था तो इसमें क्या होता है कि मैंने ये सोच के बनाया था प्रवेश जी ये फार्म कि चलेगा तो ठीक है, नहीं चलेगा तो ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगानी है।
हम्म।
और फिर मैंने धीरे धीरे जैसे बकरी पालन के अंदर हम घुसते चले गए तो पता चला कि फार्म कभी भी आपको इनकम नहीं देता है।
हम्म।
बकरी को सिर्फ सर्दी धूप बरसात से बचाने के लिए ही हम शेड की ज़रूरत पड़ती है। अब आपने पाँच लाख रुपए लगा दिए फार्म में और पाँच लाख की ले लिया आपने बकरियाँ और पाँच लाख का ले लिया उनका फीड, ना तो आपको फीड कमा के देगा, वो तो बकरी खा जाएगी, ख़त्म हो जाएगा। शेड आपका पाँच लाख का जैसे का तैसा रहेगा। अब पाँच पंद्रह लाख लगा के आपको इनकम कितने लाख से मिलेगी? पाँच लाख से, वो भी कितना? सेवेंटी परसेंट, यानी तीन लाख सत्तर हज़ार रुपये आप बारह महीने में कमाओगे। इन्वेस्ट आपने कितना किया? पंद्रह लाख। तो ये थोड़ी कमा के देंगे।
हम्म।
इससे अच्छा आप डेढ़ दो लाख का फार्म बनाओ, उनके लिए चार पाँच लाख की खाने की व्यवस्था करो, बाकी पैसा उससे बकरियाँ लो। बकरी कमा के तो बकरियों ने देना है, शेड ने और फीड ने तो देना नहीं है।
जी जी जी। अभी सर आप जी सर अभी आप बता रहे थे कोई बकरी अब काफ़ी कॉस्टली आपकी बिक चुकी है वो कौन सी देखना चाहेंगे ज़रा?
इसीलिए मैंने सस्ता किया था ये। ठीक है, अभी मैं बकरी दिखाता हूँ, उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि आजकल लोग ये सोचते हैं कि बकरी खरीदने जाएं तो दस हज़ार में आ जाए और उसका बच्चा पचास हज़ार में बिके।
जी।
सबसे बड़ी गलती लोग यही कर रहे हैं कि सस्ती, आपने भी और भी फार्म देखे होंगे, दो सौ अस्सी रुपये के जी वाली बकरी खरीद के और ढाई हज़ार रुपये के जी वाले बच्चे पैदा करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है। ढाई हज़ार रुपये के जी वाली बकरी अगर बच्चे चाहिए तो बकरी भी हमें ढाई हज़ार किलो वाली लेनी पड़ेगी।
हम्म।
लोग दो सौ अस्सी रुपये के जी अजमेर से ला रहे हैं बकरियाँ कट्टू के भाव की और ब्रीडर लगा रहे हैं अच्छे, और फिर पैदावार चाहते हैं कि हमें भाई तो हमारे बकरे तीन हज़ार बच्चे ढाई हज़ार रुपये किलो बिके। ऐसा दिखाता हूँ मैं आपको एक बकरी को।
जी।
ये देखिए प्रवेश जी, इस बकरी में कितना वेट होगा?
हम्म हम्म।
अनुमानत आप मान के चलो पचास से पचपन के जी। एक लाख तीस हज़ार रुपये में परचेज़ की थी मैंने।
जी।
अब लगा लीजिए अनुमान ये कितने रुपए किलो मेरे आई होगी। लोग दो सौ अस्सी रुपये, तीन सौ रुपये, तीन सौ बीस, साढ़े तीन सौ बकरियाँ खरीद रहे हैं। अब ये एक लाख तीस हज़ार रुपये में साठ पैंसठ किलो की बकरी मैंने खरीदी थी तो मेरे कितना हज़ार रुपये के जी पड़ा? ढाई से तीन हज़ार रुपये के जी मेरी बकरी आई।
हम्म।
और इसका मैं दिखाता हूँ आपको बच्चे। ये ली थी मैंने प्रेग्नेंट ब्याने वाली। ये है इसकी फीमेल जो मैंने तीस हज़ार में सेल की है रोहतक के पास।
जी। जी।
और वो है इसका मेल जो मैंने एक लाख रुपए में सोलह दिन का सेल किया है रेवाड़ी के पास।
बताइए सर।
ये देखिए सर, ये सोलह दिन का था। मोस्टली बक, बकरी बच्चा पैदा चार किलो का लेके होती है। सोलह दिन के में कितना वजन होगा? ज़्यादा से ज़्यादा पाँच किलो सात किलो, लेकिन एक लाख रुपए का सेल किया था।
बताइए।
अब आ, ये चार तारीख को, चार अगस्त को चार महीने का हो गया है।
हम्म हम्म।
तीन महीने का कंप्लीट हो गया, चौथा महीना शुरू हो गया।
अच्छा खासियत क्या है सर इसकी बताइए ज़रा। इतना महंगा आपने जो सेल करा लाखों रुपए का ये तो खास क्या है?
ये एक तो ब्रीडर लेवल का बच्चा है, दूसरा इसके कान देखिए, पंद्रह इंची कान आपको दस महीने के बकरे के नहीं मिलेंगे।
जी।
और खुले गुलाबी कान कान मिल जाएँगे लंबे, लेकिन खुले नहीं मिलेंगे।
हाँ जी।
पंच चेहरा देखिए, वाइट आइज़ देखिए, मार्बल सिंह, मार्बल खुर देखिए,
जो जिसकी आजकल बड़ी डिमांड है वो सारी डिमांड ही पूरी करता है।
बड़ी डिमांड है, सारी डिमांडें पूरी करता है। पंद्रह इंची कान और इतने खुले मिलना
हम्म हम्म हम्म। मुश्किल है थोड़ा सा।
मुश्किल है। दस महीने के बकरे के मिलते हैं पंद्रह इंची कान और इतने खुले। ये चकलान साढ़े सात की।
जी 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 जी। तो यानी वैरायटी है सर।
हाँ।
अच्छा सर, आप तो सफलतापूर्वक कर रहे हैं इसको बकरी पालन को, लेकिन अगर हमारे कोई युवा साथी इसको करना चाहता है, जिसके पास कम पैसा है, कम बजट है, वो शुरुआत कैसे करे और सर कौन सी ब्रीड से शुरुआत करे और कैसे शुरुआत कर सकता है एक अच्छी?
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। देखो, मैं युवा जो मेरे साथी हैं, नया फार्म शुरू करना चाहता है, उनको पहले तो मैं एक ये सलाह दूँगा कि आप जो भी काम कर रहे हो उसको मत छोड़ो, क्योंकि बकरी पालन में सक्सेस होना है तो इसको एक हज़ार दिन का टाइम आपको देना पड़ेगा, न अन्यथा आप फेल हो जाओगे। आप किसी चैनल से देख रहे हो या किसी का फार्म देख रहे हो और उसके बेस पे आप फार्म कर रहे हो, कन्फर्म आपको फेल होना है, ये गारंटी है। मान लो आप, मैं ही हूँ, मैं दस हज़ार की जॉब कर रहा हूँ, वो मैंने छोड़ दी और मैंने दस बकरियाँ ले ली लाख रुपए की, और लाख रुपए की बकरी को पर मंथ दस हज़ार रुपये का खाना चाहिए और घर खर्चा भी चलाना है।
हम्म।
पहले हम वो दस हज़ार में चल रहे थे तो वो बंद हो गया। दूसरा, हर महीने दस हज़ार खर्चा बढ़ गया और बकरी का बच्चा आने में कम से कम आप प्रेग्नेंट लेते हो तो भी वो दो से ढाई महीने में बच्चा देगी, तीन महीने में आगे बच्चा सेल होगा, पाँच महीने तक तो खिलाना पड़ेगा ही।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म। जी जी।
पाँच महीने तक उस बकरी का खर्चा और प्लस अपना घर खर्चा। इसीलिए जो युवा साथी है वो कर तो लेते हैं जल्दबाजी में, देखा देखी में, और फेल हो जाते हैं।
ये मेन कारण रहता है।
ये मेन कारण है। आप जो काम कर रहे हो ना उसको मत छोड़ो।
हम्म।
आप क्या कर रहे, कहीं नौकरी कर रहे हो या फिर कोई और अपना कोई बिजनेस कर रहे हो, एक प्रकार से बकरी पालन को आप साइड बिजनेस लेके चलो और फिर करो, धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा बढ़ाओ।
अच्छा सर, ये भी देखा गया है कि ट्रेनिंग नहीं ले पाते हैं लोग सही से, जो जानकारी जो चाहिए वो नहीं ले पाते हैं, जिससे उसकी अधूरी ज्ञान के साथ शुरू करते हैं, नुकसान हो जाता है।
हम्म। देखो, लोग जो प्रवेश जी ट्रेनिंग लेने में मथुरा जाने में या आसपास जो भी ट्रेनिंग सेंटर है उसमें जाने से हिचकिचाते हैं, शर्माते हैं या टाइम की प्रॉब्लम है, तो उनके लिए मेरा एक सजेशन है कि आप अपने नज़दीकी किसी फार्म पे चले जाओ, दस दिन तक वहाँ काम कर लो, दो दो घंटे। भाई जैसे आज उसे सफाई का पूछ लिया, कल फीडिंग का पूछ लिया, कोई बकरी बच्चा देने वाली है तो प्रजनन का पूछ लिया, कोई बकरी बीमार है या किसी बकरी को और कोई दिक्कत है तो इंजेक्शन टैबलेट वगैरह की नॉलेज हो गई, वहाँ कर लो। लेकिन लोग जो मेरे युवा साथी हैं वो इस बात में भी शर्म महसूस करते हैं कि हम उसके फार्म पे जाके और मींगनी भरेंगे, सफाई करेंगे तो उसमें हमारी आ जाओगे, क्योंकि हम तो farmer है, मालिक है।
हम्म।
मैंने प्रवेश जी इसमें जो आदमी करोड़पति थे बकरी पालन में, एसी गाड़ी में चलते थे, उनको मैंने रोडपति बनते देखा है, और जो रोडपति थे उनको करोड़पति बनते देखा है।
अच्छा इतना मतलब इसमें उतार चढ़ाव आता है।
इतना उतार चढ़ाव आता है।
अच्छा सर एक और समस्या आती है मार्केटिंग की।
हाँ जी।
तो कोई शुरुआत तो करे लेकिन माल कहाँ सेल करे?
और इसमें मैं आपको एक और बताऊं, मेरे को मेरे फार्म पे आपको ऐसी कोई बिल्कुल गुलाबी बकरी नहीं मिलेगी जिसके डोट नहीं है, कहीं ना कहीं डोट है, और बच्चा कोई ऐसा नहीं मिलेगा जिसके डोट है।
हम्म हम्म।
ये होता है अपना ब्रीडिंग सेटअप, अपनी नस्ल सुधार कि अच्छा ब्रीडर लेके हम कैसे डोट वाली बकरी से भी स्पॉटलेस बच्चे निकाल सकते हैं।
तो क्या कॉस्ट आती है सर बकरी को तैयार होने में?
अभी जो मेरा जो प्रॉपर फार्म है ना, स्टॉल फीडिंग पे चल रहा है, तो मेरी मिनिमम कॉस्ट आती है पंद्रह सौ से अठारह सौ पर बकरी पर मंथ।
हम्म।
बड़ी अडल्ट बकरी है जिसके नीचे बच्चे हैं, दूध दे रही है उसकी।
सर कुछ लोग कहते हैं कि बकरी फार्म जो है वो प्रॉफिट का धंधा नहीं है बेकार का धंधा है बर्बाद कर देता है। तो उन भाइयों के लिए आप क्या कहना चाहते हो? बल्कि जबकि आप एक मिसाल हो उनके लिए।
ये सर इसमें होता क्या है कि लोग, मैं बता रहा, पीछे भी बताया मैंने और भी आ, आपके चैनल पे एक बार भी बत, पहले भी बताया है कि लोग फार्म बाद में बनाते हैं, पहले बैंक में सेविंग अकाउंट खुलवाते हैं कि पैसा आएगा, और इसमें ये एक हज़ार दिन ढाई साल इसको देना पड़ता है कंटिन्यू। और ये ऐसा है कि इसमें जो युवा साथी उनका मन भी हताश होता है, घर वाले भी सपोर्ट करना बंद कर देते हैं, क्योंकि आप ढाई साल तक इनमें इसमें इन्वेस्ट करोगे आपको प्रॉफिट कुछ नहीं मिलेगा, इनकम कुछ नहीं होगी। और जो ढाई साल तक जो बंदा रुक गया बकरी पालन में, उसको फिर देखने की ज़रूरत ही नहीं है पीछे क्या हुआ और क्या नहीं हुआ।
तो काम जो है कुल मिला के ठीक है।
सबसे दिक्कत यह होती है कि आदमी नॉलेज के कारण बकरी पालन में चला तो जाता है, नॉलेज होती नहीं है, और वो सीख जल्दी अमीर बनने के चक्कर में या करोड़पति चक्कर में बनने के चक्कर में फार्म बंद कर बैठता है नॉलेज के कारण। और फिर वो क्या करता है परवेश जी, सबसे ज़्यादा बुराई वो कहीं भी बैठेगा बकरी पालन की करेगा।
ठीक है। अभी सर मुनाफा कितना हो रहा है अभी आपको?
ये समझो सालाना इनका खर्च वर्च निकाल के, मेरा खर्च निकाल के बीस से पच्चीस लाख।
सेटिस्फाई हैं सर?
हाँ बिल्कुल,
गांव में रहकर ही कर रहे हैं,
मैं तो गांव में रह के कर रहा हूँ, अपने घर कर रहा हूँ, परिवार के साथ भी है, हाँ समाज को भी टाइम दे रहा हूँ, अपने यार दोस्तों को भी टाइम दे रहा हूँ, रिश्तेदारों को भी टाइम दे रहा हूँ, और आप जैसे आ रहे हैं उनके साथ भी कभी टाइम की मेरे पास प्रॉब्लम है ही नहीं, आपने देखा है।
परिवार के साथ भी हैं, अपने लिए भी समय निकाल रहे हैं। ठीक है, जो हमारे युवा साथी हैं उनको आप क्या कहना चाहते हैं सर जो जॉब के लिए शहर जा रहे हैं आज?
उनको ही मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखो भाई, जो आप काम कर रहे हो, आपके पास टाइम है तो आप बकरी पालन कर सकते हो, लेकिन करने से पहले थोड़ा सा नॉलेज, फर्स्ट नॉलेज किसी farmer से आप ले लो, फिर उसके बाद अपने फीड की व्यवस्था करो, उसके बाद फिर ब्रीड की व्यवस्था करो। और किसी प्रकार की कोई समस्या आती है तो मुझे फ़ोन करो, मेरा कोई चार्ज नहीं है किसी भी बारे में, किसी भी बीमारी के बारे में, ब्रीड के बारे में, फीड के बारे में, आप मुझे चौबीस घंटे में कभी भी कॉल कर सकते हो।
ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर, thank you.
धन्यवाद सर आपका।